भरवेली थाना के अंतर्गत बैहर रोड गांगुलपारा घाटी में डकैती और लूट की वारदात को अंजाम देने वाले तीन नाबालिग सहित चार आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया, जिनसे तीन दिन पहले एक व्यक्ति को रोककर की गई डकैती में लूटे गए एक ओप्पो कंपनी का मोबाइल, सौ रुपए और दस किलो नमकीन जब्त की गई। वहीं इस डकैती में उपयुक्त एक मोटरसाइकिल को भी जब्त किया गया है।
विद्वान अदालत से आरोपी जोहेब अली, पिता रियाज अली, 20 वर्ष, वार्ड नंबर पाँच, बड़ा हीरापुर थाना भरवेली निवासी को भरवेली पुलिस ने पूछताछ हेतु एक दिन के पुलिस रिमांड पर लिया है। वहीं अन्य तीन बालक अपचारी को बाल न्यायालय में पेश किया गया, जहां से उन्हें बाल संप्रेषण गृह सिवनी भिजवा दिया गया है। इस मामले के अन्य दो आरोपी फरार हैं, जिनकी तलाश की जा रही है। आपको बताएं कि 26 सितंबर की रात्रि 9 बजे मोहम्मद हसन कादरी ग्राम मुकवा निवासी जब अपने मोटरसाइकिल में दुकान के लिए बालाघाट से सामान खरीदकर वापस अपने घर उकवा जा रहे थे, तभी बैहर रोड गांगुलपारा घाटी के पास तीन अज्ञात व्यक्तियों ने मोटरसाइकिल को ओवरटेक कर मोहम्मद हसन कादरी का रास्ता रोका। मोटरसाइकिल सवार तीन अज्ञात व्यक्तियों में से एक लड़के ने चाकू निकाला और हसन कादरी को डराते हुए तीनों ने कहा कि उनके पास जितने भी पैसे हो, मोबाइल इत्यादि या कोई भी सामान हो, उन्हें दे दे, नहीं तो वो उनको जान से मार देंगे। सभी ने मोहम्मद हसन कादरी को धमकाते हुए उनके पास रखी सौ रुपये, दस किलो नमकीन और उनके ओप्पो कंपनी का मोबाइल भी छीन लिया गया और सभी मोटरसाइकिल लेकर फरार हो गए। मोहम्मद हसन कादरी उकवा निवासी के द्वारा पुलिस थाना भरवेली में की गई रिपोर्ट पर धारा तीन सौ पंचानवे, तीन सौ इकतालीस, पाँच सौ छह भारतीय दंड विधान के तहत अपराध दर्ज कर जांच पड़ताल शुरू की गई थी। मुखबिर के द्वारा की दी गई सूचना के आधार पर आरोपी जोहेब अली 20 वर्ष, वार्ड नंबर पाँच, बड़ा हीरापुर थाना भरवेली निवासी को अभिरक्षा में लेकर पूछताछ की गई, जिसने अन्य युवकों के साथ उक्त डकैती लूट की वारदात को अंजाम देना स्वीकार किया। इसके बाद तीन अन्य नाबालिग बाल अपचारी को गिरफ्तार किया गया, जिनसे डकैती के दौरान लूटे गए मोहम्मद हसन कादरी के सौ रुपये, दस किलो नमकीन और मोबाइल जब्त किया गया। वहीं वारदात में उपयुक्त मोटरसाइकिल क्रमांक एम पी पचास एम आर डबल छः जीरो सात को भी जब्त किया गया। भरवेली पुलिस ने आरोपी भरवेली पुलिस ने गिरफ्तार आरोपी सोहेब अली को 28 सितंबर को बालाघाट की विद्वान अदालत में पेश कर दिया गया, जहां से उसे पूछताछ हेतु एक दिन की पुलिस रिमांड पर लिया गया है। वहीं तीन अपचारी बालक को बाल न्यायालय में पेश किया गया, जहां से उन्हें बाल संप्रेषण गृह सिवनी भिजवा दिया गया है। वहीं इस मामले में अन्य दो आरोपी फरार हैं, जिनकी तलाश की जा रही है।